क्या आप लोगों ने कभी अपनी बकरियों में देखा है बकरी कंटिन्यू छींकती हो? हो सकता है किसी किसी भाई ने देखा हो, बकरी ज़मीन में नाक को रगड़ती हो, कंटिन्यू छींके जा रही है, नाक को ज़मीन में रगड़ रही है। क्या रीज़न हो सकते हैं? केवल अभी तक आप लोगों ने ये सुना होगा कि बकरी के माइंड में एक ऐसा कीड़ा हो जाता है जिससे बकरियाँ गोल गोल चक्कर काटती हैं, लेकिन कभी आप लोगों ने उस कीड़े को देखा नहीं होगा या उसके बारे में जानकारी डीपली नहीं होगी कि कैसा कीड़ा होता है, किस तरह का कीड़ा होता है, क्या उसका इलाज होगा। और ये चीज़ें तो प्रायः देखने को मिल जाती हैं कि हमारी बकरियां जो है कंटिन्यू छींकती हैं, नाक को ज़मीन में रगड़ती हैं। तो उसी के ऊपर आज का टॉपिक है, वीडियो भी उसी के ऊपर है। तो इससे पहले मैंने भी कई बार ये चीज़ नोटिस की कि बकरी कंटिन्यू छींक रही है, लेकिन मेरे मन में क्या विचार आता था? विचार यही आता था कि बकरी के हो सकता है कहीं मधुमक्खी ने तो नहीं काट लिया है, इस वजह से वो नाक ज़मीन में रगड़ रही है, इस वजह से वो छींक रही है बार बार, यही विचार आता था। लेकिन जब मैंने कंटिन्यू बकरी को वॉच किया, आप दो तीन मिनट तक बकरी को वॉच करेंगे तो जो कीड़ा होता है वो उसके नाक में आ जाता है, अंदर से जो लंग्स वगैरह में चला गया या अंदर जो कीड़ा पनप रहा है वो उसके नाक में आ जाता है। लार्वा होता है, लार्वा काफ़ी बड़ा हो जाता है और वो बड़ा होना, बड़ा होके उसमें पंख वगैरह निकलते हैं, सारी चीज़ एक मक्खी का रूप लेता है और मक्खी ही अपने लार्वा जो है bakri k nak me रख देती है, वो अंदर चले जाते हैं। और जब लार्वा काफ़ी परिपक्व होने वाला होता है, पंखे वगैरह निकलने वाले होते हैं, जो उसके पंख होते हैं वो आने वाले होते हैं, तब लार्वा परिपक्व होकर वो नाक से फिर बाहर आता है। सारी चीज़ें जो है वीडियो में आज के देखने को मिलने वाली हैं, आप लोगों को दिखाऊंगा। तो जब लार्वा वो बड़ा होता है, मक्खी का रूप लेता है, उससे पहले जब लार्वा होता है तो बड़ा होता है, और जब वो नाक में आता है तो बकरी बहुत तेज़ कंटिन्यू छींकती है, ज-, ज़मीन में नाक को रगड़ती है, दीवार में नाक को रगड़ती है। ये चीज़ आप देखेंगे। कई बार ये होता है कि ये कीड़ा गलती से नाक के थ्रू बाहर ना आके माइंड में जा सकता है, माइंड में चला जाता है, तो उस चक्कर में बकरियां गोल गोल घूमती हैं। केवल आप लोगों ने सुना होगा कि बकरियां गोल गोल घूमने लगती है, कीड़ा होता है और बकरियों के नाक में चला जाता है, जिससे बकरियां गोल गोल घूमती हैं। तो अक्सर क्या है, इस कीड़े से बकरियों की मोर्टेलिटी जो है वो बहुत कम देखी जाती है, नहीं होती है, लेकिन बकरियां इरिटेट या परेशान बहुत होती हैं। और चूँकि अब नाक के अंदर कीड़ा है तो खुजली उसके अंदर नाक के होती है और छींकती है वो बार बार, ताकि वो कीड़ा बाहर निकल जाए। तो उस कीड़े को मैं आपको वीडियो में आगे दिखाने वाला हूँ, कीड़ा कैसा है, लेकिन उसका ट्रीटमेंट भी आप लोग जान लीजिए कि रख देती है वो लार्वा अंदर पनपते हैं, वही लार्वा जब पंख निकलने वाले होते हैं बाहर आते हैं, बाहर निकलते समय बकरी छींकती है। कई बार गलती से वो माइंड में चले जाते हैं, माइंड में जाने से बकरियां गोल गोल चक्कर काटती हैं या उनको परेशानी होती है।
अब उसका इलाज क्या करना है, इलाज में देखिए आपने, चूँकि मैंने शुरू शुरुआत में क्या क्या किया, मैंने जब देखा बकरी कंटिन्यू छींक रही, मैंने कई बार उसको वॉच किया तो एक कीड़ा बाहर एक निकलता था, धीरे धीरे चलने लगता था। मुझे लगता था कि हो सकता है, पहले तो मैं ये सोचता था कि किसी मधुमक्खी ने काट लिया इस वजह नाक को रगड़ रही है, उतना वॉच नहीं करता था। लेकिन जब अक्सर देखा बकरियां छींकती हैं, देखा एक कीड़ा निकलता है। अब मुझे यही विचार आया कि हो सकता है कीड़ा भूसे में रहा हो, भूसा बकरी ने खाया तो उसके नाक से पूरा लगा के खाती तो हो सकता है भूसे से नाक में चला गया हो, इस वजह से बकरी छींकने लगी, ये भी लगता था। तो उतनी अधिक जानकारी ना होने के कारण मैंने वीडियो आप लोगों को पहले नहीं दिखाया या बनाया, लेकिन मैं वीडियो ज़रूर शूट कर लेता था। वीडियो काफ़ी पहले मैंने शूट किए थे, साल डेढ़ साल पहले उसी के, और उस समय भी मैं इतना जागरूक था कि मैं बकरी को जो है डीवार्मिंग प्रॉपर कराता था। अल्बोमार, आइवरमेक्टिन, ये जो साल्ट हैं इनसे मैं नीलजान, ये साल्ट की दवाओं से मैं डीवार्मिंग करा चुका था। इसके बावजूद जो भी, इसके बावजूद भी bakri k nak में वो कीड़ा नहीं मरा या बकरी के अंदर वो कीड़ा था। फिर कई डॉक्टर से कंसल्टेंट बातचीत हुई, उसके बारे में जानकारी कि नहीं मैं तो प्रॉपर डीवार्मिंग कराता हूँ, इसके बाद वो कीड़ा कैसे ज़िंदा बना रहता है। तो एक चीज़ आप लोग ये समझ लीजिए कि आप ये जो साल्ट यूज कर रहे हैं उसके अलावा एक साल्ट आपको और यूज करना है, क्लोसेंटेल साल्ट है वो यूज करना है। उस साल्ट से उसके लार्वा जो है वो मर जाते हैं, अगली बार आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। जब मैंने ये दवा क्लोसेंटेल साल्ट की जो दवा दी, जेनवेट करके दवा का नाम आता है, मैं इसमें लगा भी दूंगा आगे, तो वो दवा आपको एक बार उससे भी डीवार्मिंग करानी है, वो लार्वा उसके जो है इससे ख़त्म हो जाते हैं। तो आपको मैंने जानकारी जो है दवा की भी दे दी, डीवार्मर भी एक आपको नया बता दिया कि इस साल्ट के डीवार्मर से आपको यूज करना है, जो लार्वा है वो मरते हैं। बाकी आप, बाकी जो मैंने देखिए ऐसा होता है कि दवाओं के नाम तो बहुत होते हैं, दवा के बारे में बताया जाता है कि ये चीज़ ऐसे यूज करनी है, ऐसे यूज करनी है, इसके ये फ़ायदे, लेकिन काम करके जब वो दवा देते हैं, काम करके रिजल्ट मिलना बिल्कुल अलग चीज़ है। हर कंपनी दवा बनाती है, साल्ट भी बनाती है, लेकिन उतना कौन सा दवा किस में कितना बेटर तरीके से रिजल्ट देती है, ये चीज़ ये चीज़ें केवल काम करके सीखने से आती हैं। तो मैंने काम किया, प्रैक्टिकल किया, दे के देखा, चूँकि सारी जो दवाएं हैं मैं बता रहा हूँ कि पहले मैंने ये साल्ट यूज किए थे लेकिन उनसे रिजल्ट नहीं मिला था, लेकिन जब ये दवा यूज करी इसके बाद मैंने फिर बकरी को नहीं देखा छींकते हुए या इस तरह का लार्वा उसके निकलते हुए।
तो चलिए दोस्तों, आगे वीडियो मैं आपको फटाफट दिखा देता हूँ जो मैंने वीडियो शूट किए थे, चूँकि आप लोग भी देख लीजिए किस तरह का लार्वा होता है और इतना बड़ा लार्वा कैसे बकरी के अंदर पनपता है। तो चलिए दोस्तों, चालू करते हैं आगे वीडियो।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये bakri k naak से जो है ये कीड़ा निकला हुआ है। और आप लोग बस सुनते थे या ऐसा कहा जाता था कि बकरी के मस्तिष्क में एक कीड़ा चला जाता है जिससे बकरियां गोल गोल घूमती हैं। तो देख लीजिए ये वही कीड़ा है और ये मक्खी का एक लार्वा है। अब ये कहीं छुप के ऐसी जगह में, गंदगी वाली जगह में जहाँ नमी वगैरह होगी, इस तरह से बैठेगा जाके और धीरे धीरे इसमें पंख निकलेंगे। पंख निकलने के बाद फिर ये एक एडल्ट मक्खी का रूप लेगा और अपने लार्वा फिर नमी वाली जगह ढूंढेगा। bakri k naak में चूँकि कुछ मॉइस्चर रहता है तो ये वहाँ पे लार्वा दे देता है। इसके बाद ये लार्वा पेट के अंदर चले जाते हैं, फिर थोड़ा मेच्योर होते हैं, बड़े होते हैं। इसके बाद फिर ये बाहर इस तरह से निकलते हैं। तो जो बाहर आते हैं, जो bakri k naak के बाहर आते हैं, तो वो इस तरह के लार्वा होते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, लास्ट में यही कहना चाहूँगा सभी के लिए हैप्पी होली। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day, thank you.